दोस्तों, हर एक अकाउंटिंग एप्लीकेशन के अंदर आपने एक वाउचर जरूर सुना होगा, Contra Voucher. दोस्तों, Contra Voucher क्या है? Contra Voucher एक ऐसा वाउचर है जिसका इस्तेमाल केवल बैंक और कैश के माध्यम से ही किया जाता है। यानी आप या तो बैंक में पैसा जमा कर सकते हैं या फिर बैंक से पैसा निकाल सकते हैं या फिर एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसा जमा कर सकते हैं। यानी इन्हीं तीनों ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए Contra Voucher का यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से अपने busy accounting application software के अंदर Contra Voucher की transaction को रिकॉर्ड कर सकते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से Bank to Bank पैसा Deposit करेंगे या फिर किस तरीके से आप कैश के माध्यम से बैंक में पैसा Deposit करेंगे या फिर आप किस तरीके से अपने bank account से पेमेंट को Withdraw करेंगे। ये तीनों transaction आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर आप यहाँ पर एक भी स्टेप को स्किप करते हैं तो यहाँ पर आपको एंट्री सही से समझ में नहीं आएगी और अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपको इसका रिप्लाई जरूर देंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, Contra Voucher की एंट्री करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपनी कंपनी यहाँ पर ओपन कर ली है। अब मैं आपको यहाँ पर transaction करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर आएंगे transaction पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें Contra के नाम से एक वाउचर दिखाई देगा। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें तीन ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड का है। ऐड का मतलब यह है कि जब भी आप Contra Voucher में एक नई transaction को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो उस केस में आपको ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। और अगर आपने पहले से ही transaction कर रखी है और उसमें कोई मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं यानी कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो उस केस में आपको मॉडिफाई वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। और अगर आपने जो भी transaction कर रखी है उन सभी की लिस्ट देखना चाहते हैं तो उस केस में आपको इस पर क्लिक करना होगा। तो हमारे केस में हम यहाँ पर एक नई transaction को रिकॉर्ड करने वाले हैं, तो हम यहाँ पर ऐड को सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड Contra Voucher के नाम से हमारे सामने ये वाउचर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर हमें अपनी transaction को रिकॉर्ड करना है। वाउचर सीरीज में आपको मेन रखना है और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको डेट दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर आप जो भी डेट रखना चाहें, यानी जिस डेट पर आप अपनी transaction को रिकॉर्ड कर रहे हैं उस डेट को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ जाना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आप डेबिट एंड क्रेडिट ऑप्शन पर यहाँ पर जंप कर चुके हैं। यहाँ पर आप अपने हिसाब से डेबिट और क्रेडिट यहाँ पर कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर अकाउंट वाले ऑप्शन पर जंप करेंगे और यहाँ पर स्पेस की प्रेस करेंगे। स्पेस की प्रेस करते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने दो लेजर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। पहला लेजर जो आपको दिखाई दे रहा है वो कैश का है और दूसरा जो लेजर आपको दिखाई दे रहा है वो हमारे HDFC bank का अकाउंट का लेजर है। दोस्तों, यहाँ पर आपने जितने भी bank अकाउंट्स क्रिएट कर रखे होंगे उन सभी की लिस्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगी। Contra Voucher का इस्तेमाल किया जाता है बैंक में पैसा जमा करने के लिए या तो बैंक से पैसा Withdraw करने के लिए। तो हम यहाँ पर सबसे पहले आपको बैंक में पैसा जमा करना बता रहे हैं। तो यहाँ पर हमें डेबिट साइड में बैंक को सेलेक्ट करना होगा, यानी HDFC bank को हम सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आगे बढ़ेंगे।
रूल ऑफ अकाउंट के हिसाब से हम यहाँ पर एचडीएफसी बैंक में पैसा जमा कर रहे हैं तो इसलिए ये डेबिट होगा। यहाँ पर मान लीजिए हम बीस हजार रुपए की पेमेंट एचडीएफसी बैंक में जमा कर रहे हैं और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर अभी फिलहाल करंट बैलेंस में एक लाख अस्सी हजार रुपए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यानी इतना पैसा ऑलरेडी एचडीएफसी बैंक के पास अभी अवेलेबल है। हम यहाँ पर बीस हजार रुपए और भी यहाँ पर Deposit कर रहे हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए हमने टाइप कर दिया ट्वेंटी थाउजेंड और हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो करंट बैलेंस आपको दिखाई देगा वो यहाँ पर दो लाख रुपए दिखाई दे रहा है, क्योंकि एक लाख अस्सी हजार रुपए यहाँ पर पहले से ही एचडीएफसी बैंक के अंदर था और बीस हजार रुपए हमने यहाँ पर और Deposit कर दिया, तो टोटल अमाउंट यहाँ पर दो लाख रुपए हो चुका है। यहाँ पर आप चाहें तो अपना शॉर्ट नरेशन यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर आप एंटर प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्पेस करके कैश को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों जैसे हम यहाँ पर कैश को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेडिट साइड में ट्वेंटी थाउजेंड आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। और जैसे ही आप यहाँ पर एक बार और एंटर प्रेस करेंगे तो नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर करंट बैलेंस आपको ट्वेंटी थाउजेंड दिखाई दे रहा है, यानी कैश के अंदर आपको बीस हजार रुपए यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर करके अगर आप यहाँ पर चाहें तो इसके बारे में लॉन्ग नरेशन यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। फिलहाल विदाउट नरेशन हम इसको यहाँ पर सेव कर रहे हैं। इसी तरीके से मान लीजिए हम यहाँ पर बैंक से पैसा Withdraw करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको इसी वाउचर में एंट्री पास करनी होगी, तो वो भी मैं आपको करके दिखाने वाला हूं। हम एंटर करके यहाँ पर नीचे आएंगे। अब यहाँ पर डेबिट साइड में हमें यहाँ पर स्पेस प्रेस करते हुए कैश को लेना होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास कैश आ रहा है तो रूल ऑफ अकाउंट के हिसाब से कैश अकाउंट यहाँ पर डेबिट होगा। और उसके बाद हम यहाँ पर मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर कैश रिसीव कर रहे हैं। इसे सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारे पास बीस हजार रुपए था वो यहाँ से हट चुका है, यानी जीरो रुपए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके बाद जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और क्रेडिट साइड में स्पेस प्रेस करते हुए हम जैसे एचडीएफसी बैंक को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो करंट बैलेंस यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो एक लाख अस्सी हजार रुपए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और उसके बाद आपको यहाँ पर एंटर करके इस वाउचर को यहाँ पर सेव कर देना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बैंक में पैसा Deposit कर सकते हैं और बैंक से पैसा Withdraw कर सकते हैं। और अब हम सीखने वाले हैं कि आप एक बैंक से दूसरे बैंक में किस तरीके से पैसा Deposit कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए नीचे आएंगे। यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है अपना वो अकाउंट जिसके अंदर आप पैसा Deposit करने वाले हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर वापस से एचडीएफसी बैंक को सिलेक्ट कर रहे हैं और एचडीएफसी बैंक को सिलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर मान लीजिए बीस हजार रुपए का अमाउंट फिर से यहाँ पर Deposit कर रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। नीचे की तरफ जैसे हम यहाँ पर आएंगे हम वापस से क्रेडिट साइड में जंप कर जाएंगे। क्रेडिट को सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर जैसे आप स्पेस की प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर वही दोनों लेजर दिखाई दे रहे हैं। अभी हमारे पास कोई दूसरा बैंक का लेजर यहाँ पर नहीं है, तो हम यहाँ पर फटाफट एक बैंक का लेजर क्रिएट कर लेते हैं। बैंक का लेजर क्रिएट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है F3। जैसे ही आप यहाँ पर F3 प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने अकाउंट मास्टर विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आपको अपने bank account का लेजर क्रिएट करना होगा। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और उसके बाद एंटर प्रेस करते हुए यहाँ पर ग्रुप में हम इसे bank account रखते हुए यहाँ पर इसे सेव करेंगे। ओपनिंग बैलेंस में हम यहाँ पर कुछ अमाउंट को डाल देते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर बीस हजार रुपए Deposit करने हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं फिफ्टी थाउजेंड और उसके बाद हम यहाँ पर F2 की प्रेस करते हुए इसे यहाँ से सेव कर देते हैं। दोस्तों इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं बीस हजार रुपए हम यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से एचडीएफसी बैंक में Deposit कर रहे हैं। जैसे हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको करंट बैलेंस यहाँ पर दिखाई दे जाएगा थर्टी थाउजेंड, क्योंकि पचास हजार रुपए हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर डाला था, जिसमें से बीस हजार रुपए हम यहाँ से एचडीएफसी बैंक में ट्रांसफर कर रहे हैं और उस केस में यहाँ पर आपके पास जो बैलेंस बचेगा वो थर्टी थाउजेंड का बैलेंस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसको सेलेक्ट करते हुए आप इस एंट्री को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लीजिए। तो दोस्तों हमने यहाँ पर अभी फिलहाल तीन transaction को रिकॉर्ड किया है। इन तीनों transaction को आप किस तरीके से देख सकते हैं आइए जानते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एस्केप की प्रेस करते हुए बाहर आएंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं आपको लिस्ट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। आपको लिस्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए यहाँ से स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको ऑल सीरीज रखते हुए यहाँ पर F2 की प्रेस कर देना है। तो दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी जितनी भी transaction यहाँ पर रिकॉर्ड हुई है वो transaction आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने सेम डेट पे यहाँ पर तीन transaction को रिकॉर्ड किया है। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने एचडीएफसी बैंक के अंदर यहाँ पर बीस हजार रुपए Deposit किए और दूसरी transaction आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने उसी एचडीएफसी बैंक से बीस हजार रुपए Withdraw कर लिए। और इसके बाद आप तीसरी transaction यहाँ पर देख सकते हैं हमने अपने एचडीएफसी बैंक के अंदर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के माध्यम से बीस हजार रुपए फिर से Deposit कर दिए हैं। अगर आप यहाँ पर इसका बैलेंस देखना चाहेंगे तो एस्केप की प्रेस करते हुए यहाँ से बाहर आइए और इसके बाद यहाँ से आना है आपको डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स के अंदर, यहाँ से आपको आना है अकाउंट्स बुक के अंदर और यहाँ पर आप देख सकते हैं कैश और बैंक का बुक आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसको सेलेक्ट करते हुए आपको यहाँ पर सिंगल कॉलम को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर आपको अपने बैंक का लेजर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एचडीएफसी बैंक का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से हम एचडीएफसी बैंक को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर F2 की प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो टोटल बैलेंस आपको दिखाई देगा एचडीएफसी बैंक का, वो टोटल बैलेंस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है दो लाख अड़तीस हजार चालीस रुपए। क्योंकि हमने यहाँ पर पहले से ही काफी सारी transaction को यहाँ पर रिकॉर्ड कर रखा है, वो सारी transaction आपको यहाँ पर दिखाई देगी। इसी तरीके से आप एस्केप की प्रेस करते हुए अपने दूसरे बैंक को भी आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं और F2 की प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका बैलेंस अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसमें आपको क्लियरली समझ में आएगा। इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं बीस हजार रुपए की हमने यहाँ पर पेमेंट की है और नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो क्लोजिंग बैलेंस है वो थर्टी थाउजेंड आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यानी तीस हजार रुपए अभी आपके पास यहाँ पर बैंक में बचे हुए हैं और बीस हजार रुपए की आप यहाँ पर पेमेंट कर चुके हैं। ऊपर की तरफ अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका जो ओपनिंग बैलेंस है वो फिफ्टी थाउजेंड आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि जब हमने यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लेजर क्रिएट किया था तो उस केस में हमने यहाँ पर पचास हजार रुपए ओपनिंग बैलेंस डाल दिया था, तो वही बैलेंस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर आप कैश transaction को देखना चाहते हैं तो सेम इसी तरीके से आप यहाँ पर स्पेस की प्रेस करते हुए कैश को सेलेक्ट कर लीजिए और F2 की प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर आपने कैश में जितनी भी transaction रिकॉर्ड की हैं वो सारी transaction आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप busy के अंदर Contra Voucher की transaction रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।